हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azim YouTube channel में। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जन्तु उत्तक। पिछले वाले में हम लोगों ने पादप उत्तक के बारे में जाना था, इस वाले में हम लोग जानेंगे जन्तु उत्तक के बारे में। तो देखिए, जन्तु उत्तक या उत्तक को कहते हैं हम लोग histology या औतिकी। और इसकी सबसे पहले शुरुआत जो थी उन्होंने की थी, उनका नाम था मालपीधी। मालपीधी ने सबसे पहले, साइंटिस्ट थे ये, इन्होंने औतिकी की शुरुआत की थी, सबसे पहले की थी। अब देखिए उत्तक, उत्तक क्या होते हैं? उत्तक वे होते हैं जो एक ही तरह के, यानी ये इस तरह की कोशिका होती है जिनका निर्माण की प्रक्रिया एक हो, कार्य एक हो, उस तरह के कोशिकाओं के समूह को उत्तक कहा गया है। और उत्तक जंतुओं में सबसे पहले जो बनता है वो भ्रूण काल में बनता है, और भ्रूण काल परिवर्धन के समय निर्मित तीन प्राथमिक जनन स्तरों में, त्रिस्तरीय प्राथमिक जनन स्तर भी इसको कहा गया, यानी तीन प्राथमिक जनन स्तरों में ये बनते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और पहला ये स्तर जो होता है एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म होता है, गर्भ में ये बनता है और ये करीब सात महीनों तक ये क्रिया चलती है, पहले सप्ताह से लेके सातवें महीने तक। पहले पहले बनता एक्टोडर्म, इसमें वर्ण कोशिका और तंत्रिका तंत्र एवं आंखों का निर्माण होता है। वर्ण कोशिका का अर्थ पिगमेंट, जिससे कि उस जीव को मिलता है कलर, त्वचा को मिलने वाला कलर या उसे जो भी कलर मिलता है, और नर्वस सिस्टम और आंख बनता है। मेसोडर्म में दूसरा जब आएगा दो महीने बाद वाला, तो रक्त बनता है। रक्त परिसंचरण के पूरा तंत्र इसमें विकसित होता है, जिसमें रक्त, लसिका, वृक्क, त्वचा, प्लीहा और मूत्र एवं जनन अंगों का निर्माण होता है ऊतकों में। फिर उसके बाद एक्टोडर्म लास्ट वाला, इसमें बनता है फेफड़ा, थायराइड ग्रंथियां, अग्नाशय एवं अन्य पाचन के अंग इसमें बन जाते हैं। इस तरह से जीवों में, जंतुओं में ये प्राथमिक तीन जनन स्तरों में ये बनता है। अब कार्य के आधार पे जंतु ऊतकों को चार भागों में बांटा गया। ये चार प्रकार के होते हैं। एपिथेलियम उत्तक पहला, दूसरा संयोजी उत्तक, तीसरा पेशीय उत्तक और चौथा है चौथा तंत्रिका तंत्र उत्तक। पहला जो है एपिथेलियम उत्तक, इसको उपकला उत्तक भी कहा गया है। उपकला उत्तक सबसे बड़ी चीज इसकी क्वालिटी क्या होती है कि इनमें रुधिर वाहिनियों का अभाव होता है, यानी इसमें रु, रुधिर की जो भी धमनी एवं शिराएं होती हैं इनमें नहीं होती हैं। ये पॉलीसैकेराइड और कोलेजन तंतुओं के आधार पर निर्मित ये होते हैं, यानी ये बने होते हैं पॉलीसैकेराइड और कोलाजन तंतुओं के आधार पर ये उत्तक जो होते हैं बने होते हैं और इनमें पुनरुद्भवन की क्षमता सबसे अधिक होती है। पुनरुद्भवन का अर्थ क्या होता है? यानी निर्माण की प्रक्रिया, यानी अगर एक बार ये खराब हो जाए तो पुनः ये फिर से बन जाए, अर्थात ये पुनः बनते रहते हैं, हमेशा इनका निर्माण होता रहता है और इसीलिए ये घावों को भरने में सहायक भी हैं। इनका प्रमुख कार्य जो है वो सुरक्षा आवरण प्रदान करना किसी भी सतह पर, इसलिए इनका सबसे बड़ा कार्य क्या है? सुरक्षा आवरण प्रदान करना। और ये पाचक पदार्थों का स्राव, विभिन्न प्रकार के हार्मोन्स का उत्सर्जन, अवशोषण, गैसीय विनिमय, संवेदना संग्रहण भी करते हैं। अर्थात अब इनका समझ लीजिए कि ये कहने का अर्थ क्या है। इस ये मिलते पहले कहाँ पे हैं? हृदय, रक्त वाहिनियां के दीवार, त्वचा, स्वेद ग्रंथियों, सिलियरी पेशियाँ, कार्निया एवं मुख गुहा में ये मिलते हैं। अर्थात इनका काम होता है कि सुरक्षा आवरण प्रदान करना, इसलिए ये हमेशा बाहरी भागों पर मिलते हैं और ये बहुत ही सटे हुए होते हैं, इनमें कोई बीच में कोई गैपिंग होती नहीं है, इसलिए ये बहुत पतली सी परत पूरे मुख में अंदर बाहर हर जगह, हृदय के ऊपर, दीवारों पर हर जगह ये चढ़े हुए होते हैं और इनका काम ही है सुरक्षा आवरण प्रदान करना। और इसमें से कुछ ऐसे भी हैं उत्तक जो पाचक रस यानी पाचक रस यानी आपके लीवर के लीवर द्वारा छोड़े जाने वाले रस, अग्नाशयी रस, इस तरह के रसों का स्राव भी करते हैं। इनसे कुछ हार्मोन्स भी उत्सर्जित होते हैं, जैसे ये जितने हार्मोन्स उत्सर्जित करने वाले अंग हैं इनके ऊपर ये चढ़े हुए होते हैं। गैसीय विनिमय का अर्थ फेफड़े में उत्सर्जन और अवशोषण, कूपिकाओं के बाहरी भागों पर ये चढ़े हुए होते हैं और संवेदना ग्रहण और संग्रहण भी इनका होता है, यानी अगर इसे छू दिया जाए तो हमें इसका एहसास होता है कि दर्द यहाँ पे हो रहा है, इन्हीं के द्वारा ही होता है। एपिथेलियम उत्तक होते हैं, इनका मेन काम सुरक्षा आवरण प्रदान करना और ये अंगों के हर जगह ऊपरी भागों पे होते हैं। दूसरा है संयोजी उत्तक, इनका सबसे और इनका निर्माण जो होता है मेसोडर्म में होता है। संयोजी उत्तक कहाँ पे होते हैं? मेसोडर्म में ये बने बनते हैं। सबसे पहली बार यह शरीर के सबसे अधिक भाग को घेरे हुए हैं, लगभग तीस परसेंट, और ये उत्तक बहुत दूर दूर होते हैं और इनके बीच में मैट्रिक्स भरा होता है। मैट्रिक्स का मतलब है ये तरल कोई भी अंग पदार्थ या भाग, जल कुछ भी हो सकता है। इनका प्रमुख कार्य शरीर के अंगों को जोड़ना होता है। ये शरीर को दृढ़ एवं लचीला बनाते हैं, अर्थात शरीर का कंकाल तंत्र इन्हीं द्वारा निर्मित होता है। ये रासायनिक पदार्थों का परिवहन भी करते हैं, जैसे जैसे इसका उदाहरण है रुधिर है, अस्थियाँ, उपास्थियाँ, स्नायु, कंडरा, रुधिर और लसिका। ये क्या होते हैं कि ये रासायनिक पदार्थों का परिवहन भी करते हैं। अस्थियाँ, उपास्थियाँ, स्नायु ये करते क्या हैं कि हमारे शरीर को जोड़ते हैं। अस्थियाँ यानी हड्डियाँ, उपास्थियाँ यानी वे उस तरह की हड्डियाँ यानी जो मुड़ने वाली हैं, जैसे हमारी नाक और कान होती हैं। स्नायु जो हड्डियों को जोड़ते हैं, खंडरा जो हड्डियों एवं पेशियों को जोड़ जोड़ते हैं। और, और रुधिर का अर्थ आप जान ही रहे हैं क्या है। लसिका के बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे। ये छना हुआ एक तरह का रक्त है। और अस्थि, उपास्थि और स्नायु के बारे में भी अगले जब आएगा video तो इसके बारे में हम लोग डिटेल पढ़ेंगे। अर्थात संयोजी ऊतक जोड़ने का करते हैं कार्य, जिसमें रुधिर और लसिका ये जो होते हैं तरल संयोजी ऊतक हैं और इसी द्वारा हमारा शरीर का पूरा ढांचा तैयार है। उसके बाद आता है पेशीय उत्तक। पेशीय उत्तक क्या होते हैं तो ये लचीले होते हैं, यानी इनमें होती है लचक होती है और ये संपीड़न यानी सिकुड़ने और फैलने का भी इनमें, और ये इन्हीं के द्वारा पेशीय ऊतकों के द्वारा हमारे अंग गमन करते हैं और गति करते हैं, उसको हम लोग समझते हैं यहाँ पर। पेशीय उत्तक, पेशीय उत्तक क्या होते हैं, इनके द्वारा हमारे शरीर गमन करते हैं, हाथ पैर, और इनमें संपीड़न और संकुचन और शिथिलन का इनमें गुण होता है। ये मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला जो आता है उसे कहते हैं कहते हैं आरेखित आरेखित पेशियां। देखिए आरेखित पेशियां वे होती हैं, ये अनैच्छिक होती हैं, यानी इस पर जीव का कंट्रोल नहीं होता है। ये हर हाल में अपना कार्य जीव के अनुसार न होके अपने हिसाब से करती हैं। ये इनको कहते हैं पेशीय आरेखित पेशियां। ये अनैच्छिक पेशियां हैं।
अनैच्छिक पेशियां हैं। क्यों हैं? जैसे हमारे आंख के पलक, हल्के, फेफड़े, ठीक है, आमाशय, मूत्र वाहिनियां, ये हर हाल में मानव का इस पर नियंत्रण या उस जीव का नियंत्रण उस पर नहीं होता है। वो हर हाल में वो अपने हिसाब से ही होगा, हम चाहे उसे रोके चाहे कुछ भी करें, वो होगा अपने ही हिसाब से होगा, इसलिए इसको अनैच्छिक पेशियां कहा गया। दूसरा होता है और दूसरा होता है रेखित पेशियां। रेखित ये ऐच्छिक होती हैं, यानी इस पर मान उस जीव का पूरा पूरा इस पर नियंत्रण होता है। और ये हड्डियों को यानी उपास्थियों और अस्थियों को जोड़ने का कार्य करती हैं। इन्हीं के द्वारा इन्हीं के द्वारा अंगों को गति प्रदान होता है, प्रदान होता है। किसके द्वारा? रेखित पेशियों के द्वारा। और इन्हीं के द्वारा हमारे हाथ पैर घूमते हैं, इन्हीं से हमको मिलती है ताकत, शक्ति होती है, प्रदान होती है। और इन्हीं से हमारे मसल्स बने हुए हैं, मसल्स इन्हीं से बना है। तीसरा आता है हृदय पेशियां। हृदय पेशियां ये क्या होती हैं? न थकने वाली और अनवरत अपने लयबद्ध तरीके से कार्य करने वाली पेशियां होती हैं। इन्हीं से हमारा हृदय भी बना हुआ है, हृदय भी बना हुआ है। ये अनैच्छिक पेशियां होती हैं, यानी इस पे जीव का कोई भी कंट्रोल नहीं होता है, वो चाहे तो वो रुकेगा नहीं। इससे भी हमारा हृदय बना होता है, इसी इसीलिए हमारा हृदय हमेशा अपने हिसाब से कार्य करता है, इस पे हमारा कोई भी नियंत्रण नहीं होता है। इसलिए हृदय पेशियों को मायोकार्डियम, मायोकार्डियम भी कहते हैं, मायोकार्डियम भी कहते हैं। ये था, ये था पेशीय उत्तक, तीसरा इसका है उत्तक का। चौथा होता है तंत्रिका तंत्र उत्तक। इसके बारे में मैंने एक video बनाया है, आप जाकर उसे जरूर देखिए। लेकिन तंत्रिका उत्तक को जा, जान लीजिए, ये एक तरह की विशेष तरह की कोशिकाएं होती हैं जो शरीर की सबसे लंबी या सबसे लंबी कोशिका होती है। इसकी लंबाई दशमलव एक एम एम से लेकर दशमलव एक एम एम से लेकर एक मीटर तक होती हैं, एक मीटर तक होती हैं। और यह हमारे शरीर में संपूर्ण क्रियाओं को, सूचनाओं को लेना देना और उनको नियंत्रित करने का कार्य करती हैं। कौन? तंत्रिका तंत्र उत्तक हैं। और ये न्यूरॉन कोशिकाओं से मिलकर बनी होती हैं। और न्यूरॉन कोशिकाएं तीन भाग है। एक भाग को कहते हैं साइटोन, दूसरा भाग है डेंड्रॉन, और तीसरा भाग जो इसे कहते हैं एक्सान कहते हैं, एक्सान कहते हैं। इस तरह से इतने से मिलकर तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं बनी हुई और उनसे बने होते हैं तंत्रिका तंत्र उत्तक जो संपूर्ण शरीर को नियंत्रित करते हैं। ये पूरा हमारा मस्तिष्क और गरज्जू जो है वो सब मिलकर बनाते हैं तंत्रिका तंत्र, और उन्हीं से बना और तंत्रिका उत्तकों से पूरा हमारा तंत्रिका तंत्र बना होता है। तो चौथा जो हमारा है वो है कौन सा है? तंत्रिका तंत्र उत्तक, तंत्रिका तंत्र उत्तक। इस पे मैंने video बनाया, आप चाहें तो जाके देख लें। और अस्थि और उपास्थियों पे मैं आगे चल के video अगला वाला बनाऊंगा। इस तरह से उत्तक जो हैं वो चार टाइप के हैं। एपिथेलियम उत्तक यानी उपकला उत्तक जो संपूर्ण शरीर को आवरण प्रदान करते हैं, और ये और दूसरा संयोजी उत्तक जैसे इनका निर्माण मेसोडर्म में हुआ है और ये संपूर्ण शरीर को जोड़ने का कार्य करती हैं, जैसे रक्त और लसिका, यह जो है तरल संयोजी उत्तक हैं। और उसके बाद आता है पेशीय उत्तक, ये क्या करती हैं, हमारे शरीर को गति प्रदान करती हैं। इनमें अनैच्छिक और ऐच्छिक दोनों टाइप के होते हैं। उसके बाद है तंत्रिका तंत्र उत्तक जो हमारे शरीर में संपूर्ण क्रिया को नियंत्रित करने वाले एक तरह का तंत्र होता है और उन्हीं से बने होते हैं ये उत्तक, तंत्रिका तंत्र उत्तक। तो ये थे जन्तु उत्तक के प्रकार। इससे आरआरबी में ज़्यादा सवाल आए हुए हैं। अगर ये video आपको कुछ समझ में आया हो तो इसे लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं फिर हम अगले video में, अब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।